पुरे देश में कोरोना ने थैमान मचा रखा है शहर में भी कोरोना वाइरस से बादीत मरीज पाए गए है ऐसे में शहर की जनता दहशत में आ गई है मगर शहर के न्यूवीरा अस्पताल के डॉक्टर आनन संचेदी इन्होंने लोगों से अपिल की है कि घबराय नहीं इस ब बशने के लिए हाथ साबुन से अच्छी तरद होए किसी से हाथ न मिलाए किसी को खासी हुई तो उससे दूर रहे कोरोना वाइरस इंफेक्शन जो अभी चाइना से शुरुआ तो ही और बाकी कुछ कंट्रीज में फैल रहा है पर जिस तरह लोगों में इसकी दहशत निर् कोई पता भी नहीं चलता है थोड़ा बहुत गले में खराश होना बुखाराना और तीन दिन बाट 85% पेशन ठीक हो जाते हैं ये लगबग 15% पेशन में ही तीन दिन से जादा चलता है और खास करके जिनकी उमर बहुत जादा है जिनको डाइबिटीज है बीपी की बीमारी है ऐसे पेशन में ही थोड़ा होगो 2% रिस्क हो सकती है सौ में से 2% पेशन को तो घबरानी की जरुवत नहीं है पर इसे फैलते वे रोकने के लिए हमें कुछ चीजों का ख्याल रखना है हैंड वाश रिगूलरली करें शेक हैंड अवाइड करें क्योंकि ये खासी से स्नी खासी को आ रही है तो उससे दूर रहे है या आपको खासी आ रही तो आप किसी लोगों से दूर रहे है हैंड वाश साबुन से घर पे रेगुलर करते रहें जैसे कि पता है सैनिटाइजर अभी मिल नहीं रहे हैं लोग दीन रात भूम रहे हैं मेडिकल स्टोर में अवेलेबल नहीं पर साबुन से आप 15 से 20 मिनिट अगर हाथ दोएंगे या इवन 5 मिनिट भी हाथ दो लिए जक क्रोना वाइरस नागपूर में है नागपूर में मेडिकल कॉलेज में दोनों जक हो उसके टेस्ट होना शुरू होगी है उसके लिए वाड भी रखे है अभी तक नागपूर में सिर्फ एकी पेशेंट को हुआ है तो लोगोंने पैनिक होने की इसमें बिल्कुल पर जो चीज हैंडशेक अवाइड करना हाथ नम मिलाना और रिपिटेडली सावन से हाथ दोना और खास करके जहां भीड़ जादा है जैसे मूवीज में है एर ट्रैवल है कहीं पचास सो लोगों के साथ पार्टी हो रही है ऐसे जगह पे अगर आप अवाइड कर सकते हो तो काफी अच्छा है जिससे इंफेक्शन ना हो